ये है दिली दर्पन कराए धिल्ली बुजर्गों. इस दोब बूर गुजर्गों को की इन staffing का एक है एक लाख कोईवासिए पेंशन है जिसका कुछ हिसा केंदर सरकार से करता है तीन लाख पेंशन्स पूरी तरह से दिल्ली सरकार देती है एक लाख बुजर्गों को ऐसी पेंशन मिलती है जिसमें से कुछ हिस्सा दिल्ली सरकार से आता है और कुछ हिस्सा केंदर सरकार से आता है पिछले पाँच महीने से इन एक लाख बुजर्गों को पेंशन नहीं मिल रही थी इसलिए नहीं मिल रही थी क्योंकि जो पेंशन्स जिन पेंशनों का हिस्सा केंदर सरकार देती है उन पेंशनों को भारतिय जनता पार्टी शासित केंदर सरकार ने रोक रखा था दिल्ली के बुज़ुर्ग बहुत परिशान थे ये ऐसे बुज़ुर्ग हैं जो गरीब परिवारों से आते हैं ये ऐसे बुज़ुर्ग हैं जिनके पास इस बुज़ुर्ग पेंशन के अलावा इस वृद्धा वस्था पेंशन के अलावा कोई भी आर्थिक साधन नहीं है उनके पास अपनी देखरेक के लिए, उनके पास अपनी दिवादवाईयों के लिए उनके पास अपना घर चलाने के लिए भी पैसे नहीं थे मेरे पास अक्सर ये बुजर्ग आते थे, कभी हमारे घर में आते थे, कभी मेरे आफिस में आते थे ये बुजर्ग हमारे अलग लग विधायकों के पास जाते थे दिल्ली के ये एक लाख बुजर्ग पिछले पाँच महीने से बहुत परिशान थे इनको लग रहा था कि इनकी देखरेख करने वाला इनका बेटा अर्विंद केजरी वाल जेल में है और इसी वज़े से उनकी पेंशन रुख गई है और इसी वज़े से उनके लिए लड़ने वाला कोई नहीं है उनको पेंशन दिलवाने वाला कोई नहीं है लेकिन मैं दिल्ली के इन एक लाख बुजर्गों को बताना चाहती हूं कि चाहे आपका बेटा अर्विंद केजरीवाल जेल में हैं लेकिन जेल में होने के बावजूद भी उनको दिन रात दिल्ली के बुजर्गों की जिनको वो अपना माता पिता मानते हैं, उनकी चिंता रही है पिछले कुछ महीनों में, मैं जब भी उनसे मिलने गई हूँ तो उन्होंने एक चीज हर बार पूछी है कि बुजर्गों की पेंशन आई के नहीं आई उन्होंने हर बार चिंता जदाई है के उनके माता पिता, दिल्ली के बज़र्ग, दिल्ली के एक लाघ बुजर्ग परेशान है और उनकी बैशन नहें आ रही है लेकिन आप बुजर्गों के इस प्यार का, बुजर्गों के इस आशिरवाथ का चमतकार देखिए कि उनके बेटे अर्विंद केजरीवाल ने जेल में होने के बावजूद भारती जंता पार्टी की केंदर सरकार से लड़कर इन एक लाख बुजर्गों की पेंशन दिलवाई है मैंने एक लाख बुजर्गों को बढ़ाई देना चाहती हूं कि जो पेंशन अपरेल के महीने से रुक गई थी वो एक लाख बुजर्गों की पेंशन अब आना शुरू हो गई है कल से हमारे सोशल वेलफेर डिपार्टमेंट ने इस पेंशन को एक लाख बुज़ूर्गों के अकाउंट में क्रेडिट करना शुरू कर दिया है कल तक तक तकरीमन एक लाख में से नब्वे हजार पेंशन का ट्रांसफर हो चुका है तो आज से अगर बुज़ूर्ग अपना बैंक अकाउंट चेक करेंगे तो उनके अकाउंट में ये पैसा क्रेडिट हो गया होगा तो जो भी उनके खर्चें हैं जो नहीं कर पा रहे थे जिसकी वज़े से वो परिशान थे अब वो अपने बैंक से पैसे निकाल के वो खर्चा कर सकते हैं जो बचे हुए दस हजार पेंशनर्स हैं नबे हजार की कर शाम तक क्रेडिट हो गई थी जो बाकी दस हजार पेंशन्स बची हुई हैं वो आज दिन में सोशल वेलफेर विभाग दवारा दिल्ली के को एक वादा करना चाहिए कि चाहे आपका बेटा अर्विंद केजरीवाल जेल में हो वो आपके हक के लिए लड़ना बंद नहीं करेंगे भारतिय जनता पार्टी का एक ही काम है दिल्ली के लोगों को परिशान करना दिल्ली के लोगों के काम रोकना जिए उसी तरहां से औ उन्होंने दिल्ली के बुजर्गों की पेंशन रोकी हुई थी लेकिन मैं अर्विंद केजरिवाल जी की तरफ से अर्विंद केजरिवाल जी की सरकार की तरफ से आपको ये वादा कर रही हो कि चाहे हमें कितना भी लड़ना पड़े हम दिल्ली वालों के लिए लड़ते रहे करवादे रहेंगे जिस तरह से भारतिय जंटा पर्टी इन रचार से लड़कर राइए पहं ने यह पंशन बुजुर्गों को दिल्वाई है उसी तरह से दिल्ली वालों के जो भी रुके हुए काम हैं उस चैजरी वाद सरकार जरूर कराएंगी थाई हजाद रुपे की पेंशन होती है उसमें से बाइस सो रुपे 2200 दिली सरकार देती है तीन सो रुपे केंदर सरकार देती है ईसे उस पैंशन की टर्म जन कंडिशन जैसी हां कि चाहे एक बहुत च्पुका। साट ऑे लिकिन वह है बेना वह पैंशन रीज नहीं हो सकती है है वो उसकी टर्म्स और कंडिशन और इसी वजह से क्योंकि केंदर सरकार से उनका हिस्सा नहीं आया हुआ था दिली के बुज़र्गों की पैंशन रुकी एक लाख लोगों की पैंशन उस वज़जे से रुकी हुई थी यह पैंशन जो लास्ट पैंशन मिली थी वह लास्ट फैंशन यर में बुज़र्गों को मिली थी यानि मार्च की पैंशन इन बुज़र्गों को मिल चुकी है एप्रिल, में, जून, जुलाई और अगस्त के महीने की पैंशन अभी तक इन बुज़र्गों को नहीं मिली थी तो जो अभी तक की सारी पैंडिंग पैंशन है पिछले पांच महीनों की उस पैंशन को एक बार में ही क्रेडिट कर दिया गया है जैसे हमेंने बताया 90,000 बुज़र्गों की पेंशन तो अल्रेडी उनका बैंक ट्रांसफर हो गया है और आज ही उनके अकाउंट में जितना टाइम आर्टी जीएस को रिफलेक्ट होने में लगता है तो आज से ही उनके बैंक अकाउंट में या कल सुबह तक उनके बैंक अकाउंट में ये पैसे रिफलेक्ट होने शुरू हो जाएगा देखिए सब को पता है कि अर्विंद केजरिवाल जी को और उनके पाटी के अन्य नेताओं को चाहे वो मनीश सोधिया जी हो चाहे वो संजे सिंग जी हो चाहे सतेंद्र जैन जी हो जूटे मुकदमों में भसाया जा रहा है यह देश के क्या दुनिया के इतिहास का पहला तथा कथिद भरष्टाचार का केस होगा जिसमें एक रुपया भी भरष्टाचार का कहीं से नहीं मिला है लेकिन यह भारतिय जंता पाटी की साजिश है अर्विंद केजरी वाल जी को परिशान करने की साजिश है दिल्ली वालों के काम रोकने की साजिश है लेकिन सबको पता है कि अर्विंद केजरी वाल जी ने आज तक एक रुपय का भरष्टाचार किया है ना एक रुपय का भरष्टाचार करेंगे और हमें उच्छ न्यायाले पे भरोसा है कि जिस तरहां उच्छ न्यायाले ने ED के केस में अर्विन केजरीवाल जी को राहत दी है जिस तरहां से उच्छ न्यायाले ने मनीश सोधिया जी को बेल दी है जिस तरहां से सुप्रीम कोट ने संजे सिंग जी को बेज दी है मुझे पूरा भरोसा है कि हमें सुप्रीम कोट से राहत मिलेगे लेटेस्ट खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल या फिल लोग उन करें www.delly.darpun.tv.com खबरों की कवरिज और विज्यापनों के लिए संपर्ख करें इस नमबर पर